Uttarkashi टनल हादसे में फंसे सभी 40 स्वस्थ और सुरक्षित, सीडीओ ने दी बड़ी जानकारी। चारधाम परियोजना के तहत निर्माणाधीन सिलक्यारा-पोल गांव सुरंग में पिछले 50 घंटे से अधिक समय से 40 श्रमिक जिंदा कैद हैं। इन श्रमिकों को निकालने का कार्य युद्ध स्तर पर चल रहा है। वहीं सीडीओ गौरव कुमार ने कहा है कि मैं अभी टनल के अंदर गया था, हमारे कर्मियों से लगातार संवाद किया जा रहा है। आज सुबह 10 बजे उनसे बात की गई थी, वे सभी सुरक्षित और स्वस्थ हैं।
नज़दीक से देख रहे हैं और मैं स्वयं वहाँ गया भी था। प्रभावित जो परिवार के परिजन हैं उन सबसे भी मैंने बात की है। जो श्रमिक भाई अंदर हैं उनके पारिवारिक जनों से भी बात हुई है। सभी वहाँ पर कुशल हैं और जो ह्यूम पाइप इत्यादि हैं, टेक्निकल टीम उसको असेंबल्ड करने में लग गई है और जो भी समय लगेगा जल्दी से जल्दी जो है कुशलता उनकी कुशलता से बाहर आ जाएं, इसी काम में हम सब लोग लगे हुए हैं। और मुझे लगता है कि अभी सभी सकुशल हैं और लगातार उनको भोजन सामग्री और पानी और साथ में ऑक्सीजन की सप्लाई हो रही है। सभी लोग लगातार उस पर नज़र बनाए हुए हैं।
सर, ऑपरेशन काफ़ी तेज़ी से चल रहा है, कुछ कुछ थोड़ी सी दिक्कतें भी आ रही है, लेकिन उसको भी पूरा किया जा रहा है। लेकिन सर अगर कुछ और ज़रूरत पड़ेगी तो क्या भारत सरकार से आप बात करेंगे सर?
नहीं, भारत सरकार से लगातार बात हो रही है। माननीय प्रधानमंत्री जी स्वयं सारी घटना को नज़दीक से देख रहे हैं, जानकारी प्राप्त कर रहे हैं और जहां भी जिनको निर्देश होने हैं वहां से हो चुके हैं। और हमने ये भी कहा है कि चूँकि टनलों का काम हमारे उत्तराखंड में बहुत ज़्यादा है, जगह-जगह पर टनल बन रही है, इसलिए निकट भविष्य में हम जितनी भी टनल बन रही है उनकी भी सभी की समीक्षा करेंगे एक बार की सभी टनलें किस प्रकार से सुरक्षित तरीके से आगे भी जो है उन पर काम चले और सुरक्षित तरीके से उनका निर्माण हो, क्योंकि आने वाले समय में ये चुनौतियाँ हमारे सामने आनी भी हैं और कभी इस प्रकार की घटना होती तो उसके लिए भी त्वरित रूप से जल्दी से जल्दी सहायता मिल जाए, जल्दी से जल्दी उनका समाधान हो जाए।
Preview.